तो अभी थोड़ी देर पहले जो कुछ भी आपने वाइट बोर्ड पे देखा, अब उसे ही आप यहाँ पीडीएफ में, ये पीपीटी में देख रहे हैं। तो सबसे पहले जावा यूज़र इनपुट होती क्या है, स्कैनर लिखने का तरीका जावा डॉट util, हाँ जावा डॉट util, क्योंकि ये यूटिलिटी पैकेज है। To use the scanner class, create an object of the class and use any of the available method found in the scanner class documentation. In our example we will use the next line method. आप स्कैनर लिखने के बाद कैसे लिखेंगे ये देखिए। पहले ये देख लेते हैं कि कौन-कौन से वैल्यूज़ को हम इनपुट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी मैथमेटिकल फंक्शंस दिखाए, इसके अलावा जावा स्कैनर इन सभी वैल्यूज़ पर काम करती है। अगर आप बूलियन वैल्यू ले रहे हैं, मतलब ट्रू फॉल्स कोई प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, इफ एल्स वाले में भी यूज़ कर सकते हैं, बाइट के लिए, डबल के लिए, फ्लोट के लिए, int नेक्स्ट लाइन जाने के लिए, ठीक है। ये सारी वैल्यूज़ को, ये पिक्चर की स्क्रीनशॉट इसको ले लीजिए या लिख लीजिए साथ साथ इसको वीडियो को थोड़ा स्टॉप करके। चलिए अब एक प्रोग्राम देखते हैं जो स्कैनर क्लास पे बना हुआ है। थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो रहा होगा आपको देखकर कि अरे ये क्या लिखी हुई है भाई फर्स्ट लाइन। तो आपको याद रखना है स्कैनर लिखने के लिए जो फर्स्ट लाइन हम यूज़ करते हैं वो रहता है import Java, import space Java dot util dot scanner, ठीक है, जिसमें सिर्फ एक लेटर कैपिटल है वो है एस। आप कमेंट में साथ में देख रहे हैं कि ये इंपोर्ट करने के लिए यूज़ किया गया, यानी आप अब की बार प्रोग्राम देने वाले हैं, वैल्यू आप देने वाले हैं, ठीक है। तो आप चलिए प्रोग्राम शुरू करते हैं। जैसे क्लास मेन रखा गया प्रोग्राम का नाम और बाकी सेकंड लाइन तो सेम है। स्कैनर माई ऑब्जेक्ट, यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, स्कैनर एस सी लिख सकते हैं, एक्स लिख सकते हैं, वाई लिख सकते हैं, अपना खुद का नाम लिख सकते हैं, कुछ भी अलाउड है। Scanner new scanner system dot in, ये यहाँ से SCANNER PROGRAM अब शुरू हो गया, यानी आप अपनी वैल्यू अब दे सकते हैं। System dot out dot print len enter user name, इस प्रोग्राम में यूज़र नेम को एंटर कराया गया है, मतलब जब भी प्रोग्राम एंड होगा मैं दिखाती हूँ इसका आउटपुट कैसा आएगा, ठीक है। String user name my object dot next line और system dot out dot print L N में क्या है, user name is user name, मतलब यूज़र नेम सिर्फ एंटर करना है। चलिए इसका आउटपुट देखते हैं। जब ये प्रोग्राम कंप्लीट हुआ तो आप देख रहे हैं ये प्रोग्राम आपसे मांग रहा है कि आपको कौन सा यूज़र नेम देना है, भाई आप दो, ठीक है। जैसे कि आप शॉपिंग करते हो तो कैसे वो ऑप्शंस देने लगता है कि कौन सा आइटम आपको परचेज करना है, तो आप सर्च में जाके डालते हो ना, वो सारी प्रोग्राम स्कैनर क्लास में बनी होती है, क्योंकि वहाँ चॉइस आपको देने बोला जाता है। Look at the next program. अगर आप इस प्रोग्राम में देखें बहुत इंटरेस्टिंग है। फर्स्ट थ्री लाइन याद हो गई कि स्कैनर कैसे लगाना है। स्कैनर के बाद आप कोई नाम लिख सकते हैं स्कैनर का, जैसे इसमें बार बार यूज़ किया गया है माई ऑब्जेक्ट, आप मैं ज़्यादा करके एस सी लिखती हूँ तो आप वो भी लिख सकते हो स्कैनर एस सी, ठीक है, स्मॉल में। New scanner system dot in, third line तक तो यही करना है। फिर नेक्स्ट में उन्होंने एंटर कराया है नेम, एज और सैलरी, यानी इस प्रोग्राम के आखिरी में किसी भी आदमी की नाम, एज और सैलरी मांगी जाएगी, ठीक है। और फिर ये कमेंट लाइन अब इनपुट कर दीजिए, किसको इनपुट करेंगे, नेम को, जैसे हम नॉर्मल प्रोग्राम्स में करते हैं। बॉडी, यहाँ पहले system dot out dot print क्यों लगा हुआ है, किसी को अगर कंफ्यूजन है तो ये ज़रूर पूछेगा, मैं फिर भी यहाँ पे क्लियर कर दे रही हूँ।
कि पहले हम इसलिए लगाते क्योंकि हम प्रिंट करा रहे हैं कि भाई ये चीज़ें हमें पहले, हम ये हेडिंग डाल रहे हैं, इसके बाद वो वैल्यूज़ अपने आप आती जाएँगी, यानी हम वैल्यू बाद में बुलाते हैं और जो चीज़ हमें चाहिए वो हम पहले लिख देते हैं, ठीक है? तो सबसे पहले स्ट्रिंग में रहेगा नाम, तो स्ट्रिंग में रहता है, आपको पता ही है वो कोई इंटीजर नहीं है, तो स्ट्रिंग नेम, फिर वो जो आपने स्कैनर के साथ यूज़ किया था सेम यूज़ कीजिए, my object dot next line, ठीक है। सेकंड में एज को एंटर कराइए, int एज, फिर my object dot next line. अब की बार सैलरी को करिए तो सैलरी उन्होंने डबल में रखी क्योंकि वो कई बार पैसे में, रुपए पैसे में होती है। अब देखिए इसका आउटपुट क्या आया, देखा आपको कितना मज़ेदार प्रोग्राम है। आपको खुद ही पूछता है प्रोग्राम, अपना नाम, एज और सैलरी एंटर कीजिए। इसमें कई हज़ार लोग अपनी नेम, एज और सैलरी एंटर कर सकते हैं, ठीक है। कई बार कंपनी से भी ऐसे ऑफर आते हैं ना, आप ये सब वैल्यूज़ एंटर करो तो आपको ये गिफ्ट मिलेगी, तो वो भी SCANNER क्लास का प्रोग्राम होता है। अब इसमें यहाँ पर कैसे डेट, टाइम और मंथ वगैरह चेंज किया जाता है, उसके लिए हम कौन से SCANNER क्लास को यूज़ करते हैं वो दिया हुआ है। तो यहाँ देखिए कौन सा क्लास यूज़ करना, अगर आप पहली बात तो डेट अगर आप चेंज करना चाहते हैं या डालना चाहते हैं किसी प्रोग्राम में, तो हमेशा आपको चार डिजिट का ईयर, दो डिजिट का मंथ और दो डिजिट का डेट डालना है, ठीक है। ज़ीरो, अगर पाँच तारीख है तो आप ज़ीरो फाइव लिखेंगे। टाइम डालना है तो वो इन चीज़ों में मेजर होती हैं, मिनट, सेकंड और नैनो सेकेंड्स में। और अगर आप डेट और टाइम दोनों डाल रहे हैं तो ऐसे डालेंगे। और अगर आप कुछ डेट को, टाइम को फॉर्मेट कर रहे हैं, यानी आपने एक टाइम पहले दिया हुआ है, अब आप उसको चेंज करना चाहते हैं, डबल डालना चाहते हैं, तो ये यूज़ करेंगे। ये भी पिक्चर ले लीजिएगा क्योंकि ये लिख कर याद रखना पड़ेगा। प्रोग्रामिंग के दौरान अगर आप भूलते हैं तो मार्क्स कट जाती है। तो चलिए, अगर डिस्प्ले करना है करंट और डेट, करंट डेट को, तो कैसे प्रोग्राम बनाएं? इंपोर्ट करना पड़ेगा क्योंकि आप खुद डालोगे डेट तो प्रोग्रामर खुद डालेगा। तो import Java dot time dot local date, ये आपको फॉर्मेट फॉलो करना है, ठीक है। फिर पब्लिक क्लास मेन शुरू हो गया, पब्लिक स्टेटिक वॉइड मेन वाला लाइन सेम रहेगी। लोकल डेट, इस बार स्कैनर नहीं लिखिएगा, इस बार लोकल डेट लिखिएगा और उसके बाद आप कोई वैल्यू डाल सकते हैं। फिर लोकल डेट डॉट नाउ, जो रेड कलर में आप देख रहे हैं ना, वो याद रखना है, वो फंक्शंस के नाम है, ओके। फिर system dot out dot print L N, केवल आपको डेट ही मांग रहे हैं तो आप बस उसी को डिस्प्ले कीजिए। देखिए आउटपुट क्या आया, जो तारीख उन्होंने डाली, जो भी चाहेगा यूज़र वो तारीख डाल सकता है, वो डेट वो डाल सकता है, ठीक है। अगर आप टाइम चेंज करना चाहते हैं तो ये फॉर्मेट फॉलो होगा, कोई खास चेंज नहीं है, बस local time last second line check करिए कैसे लिखना है, बाकी सब सेम रहेगा, ठीक है। ओके, देखिए ना टाइम आ गई, स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर देर लग रहा है लिखने में तो, क्योंकि ये नोट कर लें तो बेटर होगा, इससे रिलेटेड कोई प्रोग्राम आपका मिस नहीं होगा। अब आपको अगर डिस्प्ले करना है करंट डेट और टाइम दोनों साथ साथ, तो इन दैट केस आपको क्या करना पड़ेगा, लोकल डेट टाइम वाला फंक्शन यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। और जब आप उसे साथ यूज़ करेंगे तो देखिए नीचे आउटपुट कैसे आया, पहले आपका डेट आ गया, उसके बाद टाइम आ गया, ठीक है।
और तो ये आज का जो है वो टॉपिक कंप्लीट हो गया है। इसका सेकेंड पार्ट वीडियो आपको जल्दी ही मैं दे दूँगी। और मैं आपको टास्क यही देती हूँ कि आप जितने प्रोग्राम्स इसमें बने हैं इस वीडियो में, इसको कम से कम दो दो बार प्रैक्टिस कर लें। और जो मैंने फंक्शंस आपको बताए थे वो अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। मैं अगले वीडियो में आपको उससे रिलेटेड टास्क प्रोवाइड करूँगी, हम एक क्विज़ करेंगे। Till then stay safe, stay home, bye bye. चलिए अब टास्क नोट कर लीजिए SCANNER PROGRAM से रिलेटेड। अब आपको फॉर्मेट तो आई गई है SCANNER PROGRAM की, तो आज मैंने आपको ये फाइव प्रोग्राम्स दिए हैं टास्क में इस वीडियो के एंड में जो आपको यूज़ करने हैं। चलिए फर्स्ट प्रोग्राम क्या है, write a program to input. जैसे ही इनपुट वर्ड आपको मिले, यहाँ पर जैसे मिल गया इनपुट होता है या एंटर वर्ड होता है, तो इसका मतलब होता है ऐसे प्रोग्राम SCANNER PROGRAM है, ठीक है। आपको इनपुट करनी है लेंथ और ब्रेड्थ को और एक रेक्टेंगल का एरिया फाइंड आउट करना है। याद रखिए SCANNER PROGRAM में बिगनिंग में तो आपने इंपोर्ट स्कैनर वाला शुरू करना ही है और बाद में जब दो वैल्यूज़ आप इंटीजर वैल्यू इनपुट करें उनके लिए भी स्पेशल स्टेटमेंट यूज़ करें, जैसा कि आपको एग्जाम्पल में दिखाया गया था। सेकेंड प्रोग्राम है write a Java program to create a class student to input marks. पहले एक क्लास बनानी है, स्टूडेंट नाम का प्रोग्राम शुरू करना है आपको, और इस स्टूडेंट के कितने मार्क्स एंटर करने हैं, English, maths, physics, chemistry, bio and computer application. Enter नहीं करने हैं, मतलब, अ, क्रिएट करनी है उसकी स्पेस। तो कैसा करोगे, इंपोर्ट java util वाला फर्स्ट लाइन डालोगे, फिर पब्लिक क्लास, अ, आ जाएगा आपका, नाम आ जाएगा इसका स्टूडेंट, हाँ। फिर सेक्स स्कैनर से एंटर करेंगे, एस सी न्यू स्कैनर वाली लाइन आएगी। अब यहाँ से system dot out dot print L N enter the marks of physics, ऐसा फर्स्ट सब्जेक्ट है इंग्लिश, हाँ। फिर आप उसको इंग्लिश के आगे एस सी डॉट ऐसा करके लिखना है, ठीक है। इस तरह से वैल्यू सारी की सारी पहले एंटर करा लेनी है, फिर उस स्टूडेंट के टोटल मार्क्स और परसेंटेज को इवैल्यूएट करना है। आप बनाएँ, अगर तकलीफ होगी तो प्लीज़ रिप्लाई करें कमेंट बॉक्स में, I definitely help you for that. Third program है write a Java program to input two fractional. याद रखिए फ्रैक्शनल बोल ही दिया गया है इसलिए ताकि आप डबल लें, आप ये नहीं कि आप यहाँ पर इंटीजर वैल्यू ले लें, ठीक है। आपने कोई दो वैल्यू एक्स और वाई जो है वो डबल के फॉर्म में इनपुट करानी है, स्कैनर के फॉर्मेट को फॉलो करना है, उसके बाद उन्हें ऐड करना है और system dot out dot, L N में ऐड वाला जो आपका वैल्यू है वो वहाँ पे प्रिंट कराना है। क्लियर? तो जब आप इसकी आउटपुट स्क्रीन पर देखोगे तो वहाँ पे लिखा रहेगा enter a number, enter a number. तो वहाँ पे जो नंबर एंटर करोगे तो वो ऐड हो जा, होता जाएगा।
Next is write a Java program to input three sides of a triangle and print area. इसके ऐसे फॉर्मूला आपको अगर नहीं आती है तो वैसे क्वेश्चन में कई बार फॉर्मूलाज मेंशन रहती हैं एग्जाम में, तो फॉर्मूला भी आप वो कर सकते हैं ना, A plus B plus C divided by two I guess रहती है इसकी फॉर्मूला, वो चेक कर लीजिएगा एक बार और उसको आपको एरिया फाइंड आउट करना है। जैसे कि फिफ्थ क्वेश्चन में फॉर्मूला लिखा हुआ है write a Java program to input radius of a circle. एक पहले रेडियस आपको एंटर कराना है, प्रिंट करनी है एरिया, पाई नहीं लिखना है, उसकी जगह पे पाई की वैल्यू 2.14 लिखनी है। Okay, and what is that two point two point one four ना, राइट, हाँ, और आर जो आपका है वो रहेगा और सरकमफेरेंस भी आपने प्रिंट करना है। So this is the five programs which you have to complete by the end of this scanner and next video में हम इसी को कंटिन्यू करने वाले हैं। Okay, bye bye.